नमस्ते रंजना दीदी।
नमस्ते जी।
आज हम लोग थोड़ा चिंतन करते हैं। अभी गणेश का उत्सव चल रहा है, गणेश जी का। आज है षष्ठी। परसों के दिन, चतुर्थी के दिन हम लोगों ने गणेश जी की प्रतिष्ठापना की थी।
जी। हम्म।
हम आते हैं महाराष्ट्र से, मैं तो आता हूँ महाराष्ट्र से, और महाराष्ट्र में कई परिवारों में, बहुतांश परिवारों में एक छोटी सी गणेश की मूर्ति लाई जाती है, सजाई जाती है, उसकी प्रतिष्ठा की जाती है, उसकी पूजा की जाती है। और दस दिन होती है वो, चतुर्थी से लेकर चतुर्दशी तक, ग्यारह दिन। अगर आप गिनोगे चतुर्थी, पंचमी, इस तरह से ग्यारह दिन होती है। और चतुर्दशी के दिन उस गणेश मूर्ति का
विसर्जन।
विसर्जन होता है, धूमधाम से होता है। हमारे यहाँ सनातन धर्म में यही एक विशेषता है कि हम किसी वस्तु में भगवान या ईश्वर है ऐसी कल्पना करते हैं और उसमें ईश्वर की प्रतिष्ठापना करते हैं। ईश्वर तो हर जगह है, ईश्वर सर्वव्यापी है, तो वो केवल उस वस्तु में है, उस मूर्ति में है और और कहीं नहीं है, ऐसा तो हम नहीं कह सकते। हर जगह है ईश्वर का जो तत्व है, और उसमें भी हमें जो इस समय इष्ट लगता है वो है गणेश जी का स्वरूप या उनकी जो विशेषताएं हैं, उन सबको हम उस गणेश मूर्ति में हैं ऐसी श्रद्धा रखते हैं। गणेश जी की प्राण प्रतिष्ठा कैसी करें, उस मूर्ति में हम प्राण कैसे आरोहित करें, वगैरह वगैरह, इसके लिए सारा प्रोसेस है। वो करना चाहेंगे तो हम कर सकते हैं। उसके बाद हमारी ऐसी श्रद्धा होती है कि उस मूर्ति में गणेश जी का तत्व आकर के विराजमान हुआ है और उस तत्व की ओर हम समर्पित होते हैं, उसकी हम उपासना करते हैं, उससे हमारा प्रेम होता है। गणेश जी की अनेक कथाएं भी हैं, गणेश जी का जन्म कैसे हुआ था उसकी भी एक कथा है। तो ये सारी कथाएं या इस तत्व के प्रति हमारा जो समर्पण भाव है, उसके पीछे की प्रेरणा यही है कि हमारा चित्त एकाग्र हो।
उस मूर्ति के सामने अगर हम बैठते हैं और गणेश जी का अगर स्तोत्र पढ़ेंगे या फिर उनकी आरती करेंगे तो अपेक्षा यह है कि हमारा चित्त एकाग्र हो। मन का स्वभाव ऐसे होता है कि मन हमेशा विषयों की ओर भागता है। हमने हमसे अन्य जो कुछ भी है ऐसा मान रखा है, उसकी ओर मन भागता है। जब हम जाग रहे होते हैं तब हमारा मन अनेकाग्र होता है, अनेक दिशाओं में भागता है। और ऐसा करते करते हम जब थक जाते हैं तो हम सो जाते हैं और गहरी नींद में, सुषुप्ति में हमारा चित्त जो है वो शून्याग्र हो जाता है। एकाग्र होने का अभ्यास नहीं होता है हमसे। उपासना का तात्पर्य यही है कि हमारा चित्त एकाग्र हो। एकाग्र चित्त करने का हमारा अगर अभ्यास होता है तो फिर हम अन्य विषयों पर भी एकाग्र हो सकते हैं। अगर हमें किसी एक विषय पर एकाग्र होने का अभ्यास हो गया तो हम जिस विषय पर चाहें उस विषय पर अपना मन एकाग्र कर सकते हैं और उसका अभ्यास कर सकते हैं, उसको सीख सकते हैं, किसी भी तत्व को सीख सकते हैं। इस प्रकार से चित्त की एकाग्रता आध्यात्मिक साधना में उपयोगी है, लाभदायक है। ऐसा अगर हम करेंगे और इस दृष्टि से हम मूर्ति पूजा को देखेंगे तब हमें समझ आएगा कि उसकी उपयोगिता हमारे जीवन में क्या है। इस प्रकार से मन एकाग्र करने का अगर अभ्यास हमारा हो जाता है, उसके बाद हम इस पर चिंतन करें कि मूर्ति में जो तत्व है वो क्या है। अभ्यास करते करते, चिंतन करते करते हमें ये समझना चाहिए कि जिस तत्व पर हम हमारा मन एकाग्र कर रहे हैं वो तत्व और हमारा जो तत्व है our essential nature, उनमें कोई अंतर नहीं है, वो एक ही है। ये हमारे आध्यात्मिक अभ्यास की अंतिम पायदान है। जो अंतिम अनुभव है आध्यात्मिक साधना में, वो ये है कि केवल एक ही तत्व सर्वदूर अस्तित्व में भी है और वो चित्त भी है तत्व। कहीं कहीं वो चित्त है ऐसा भासता है और कहीं कहीं वो चित्त नहीं है ऐसा भासता है, लेकिन एक ही तत्व सर्वव्यापी है और वो तत्व मेरा तत्व ही है। That same principle which pervades everything is my own essential nature. It's not apart from me. और इसका केवल अनुभव करना है। इसको हम बता नहीं सकते हैं कि वो तत्व मैं हूँ और मैं जानता हूँ, और अगर तुम्हें पता नहीं है तो तुम जानते नहीं हो। उस तत्व का अगर अनुभव हो चुका है, अनुभव नहीं भी हुआ है, पर उसमें अगर दृढ़ श्रद्धा है, विश्वास है, फिर भी हम किसी से उस पर बहस नहीं करेंगे और ये कभी नहीं कहेंगे कि मुझे ये पता है लेकिन तुम्हें ये पता नहीं, या कई लोगों को पता नहीं। अगर मुझे पता है तो उससे मेरे मन में इतनी शांति होनी चाहिए कि वो शांति मेरे संपर्क में जो भी लोग आएँगे उनको अनुभव में आनी चाहिए। So if I have realized my essential nature, even though I may not experience it at all times, just by being aware of it at all times will bring such a sense of peace and serenity in me that anyone who comes in contact with that serenity will feel that sense of calmness and serenity, or should. If that doesn't happen, then this serenity is not strong enough yet. और साधना करने की आवश्यकता। पर ऐसा नहीं है कि हर एक को ये अनुभव हो। मेरा ये अनुभव है कि अगर हम लोगों के संपर्क में आते हैं और उनका मन अशांत है, तो हमारे उनसे बात करने पर उनका मन शांत होता है, हो सकता है। और अगर फिर भी नहीं है तो मैं ऐसा समझता हूँ कि उनको कुछ समय देने की आवश्यकता है। You know, they need time and space to get out of the sense of agitation in their own mind. और वो समय देने से हो सकता है। उसके लिए हमारे पास पेशेंस होना चाहिए। उस प्रकार से अगर हमारा व्यवहार होता है तब हम हमारे अंदर की जो शांति है उसमें स्थित हैं, ऐसा समझना चाहिए। इस प्रकार का अगर अवेयरनेस हम में हो तो जो हम उपासना कर रहे हैं, जिस उपासना, उपासना से हमारा मन एकाग्र करने का प्रयत्न कर रहे हैं, अभ्यास कर रहे हैं, वो अभ्यास सही दिशा में जा रहा है, ऐसा हम समझ सकते हैं। ठीक लग रहा है? Does that make sense? If you are saying something, I cannot hear you because you are muted.
जी सही लग रहा है।
सही लग रहा है ना?
हम्म,
तो ये है तो ultimate value for us, for all of us, is peace of mind. हमारे मन की जो शांति है ना, that is the ultimate value. हम जो कुछ भी करते हैं, जो कुछ सोचते हैं, जो कुछ कहते हैं, उसका अंतिम उद्देश्य यही होता है कि हमारा मन शांत हो।
हम्म, हम्म,
जो व्यक्ति किसी और को कुछ भला बुरा कह रहा है, वो कहने के पीछे भी वही है प्रेरणा कि वो अगर कुछ कहता है उस व्यक्ति को तो उसके मन की भड़ास निकल जाती है, और भड़ास निकल गई इसलिए शांति लगती है।
हम्म।
So ultimately the purpose is to calm the mind down.
हम्म।
पर उसके लिए किसी और को कुछ भला बुरा कहना या गाली दे देना या हिंसा करना, वाचिक, कायिक, मानसिक, किसी भी प्रकार से वो अगर होता है तो इसका अर्थ है कि हमारा मन शांत नहीं है। अब देखो, Gita का अगर संदर्भ हम लेते हैं तो Gita में अर्जुन तो था युद्ध के मैदान पर, उसका मन शांत नहीं था।
हम्म।
उसका मन पहले शांत किया भगवान ने और फिर उसे कहा कि युद्ध करो। पहले हमको हमारा मन जो है उसको योग में स्थित करना है, योगस्थः कुरु कर्मणि, और उसके बाद कर्म करना है।
जी।
योग में स्थित होने के बाद में फिर कर्म करना है। तो हमारा मन एकाग्र हो, हम जो कुछ कर रहे हो उसमें पूरा हमारा ध्यान हो, फोकस हो, कंसंट्रेशन हो, अलर्टनेस हो, उस प्रकार से हम अगर कोई भी कर्म करते हैं तो Gita में तो, महाभारत में तो अर्जुन को जो कर्म करना पड़ा या उसने किया Gita के उपदेश के बाद, वो वही किया जो पहले कह रहा था कि मैं नहीं करना चाहता हूँ। मैं अपने गुरु को, मेरे पिता के चाचा को कैसे मारूं, इस प्रकार का मन में एजिटेशन था ना।
हम्म।
तो उससे भगवान ने उसको बाहर निकाला, उस मनस्थिति से भगवान ने उसको बाहर निकाला और शांत मन से ही युद्ध कराया उससे। तो कई बार हमें जीवन में ऐसे काम करने पड़ते हैं कि जो हमें अच्छे ना लगे, किंतु उनको स्वधर्म का एक भाग समझकर अगर हम करें
जी।
तो उस प्रकार का कर्म करने से निष्काम भाव से उससे हमें
हम्म।
स्वार्थ साध्य नहीं करना है। स्वार्थ यानी हमारा संकुचित स्वार्थ साध्य नहीं करना है।
हम्म।
हमको जो स्वार्थ साध्य करना है वो अनंत स्वार्थ साध्य करना है। तो इसमें अगर if I limit myself to this body और टू this जीवा और टू this family और टू this community और even to this species, and if I do something which is against another body, another family, another community, another species, that's not a good thing. हम जब अपने आप को सीमित, परिमित या परिच्छिन्न मान लेते हैं, so as long as, as, as we consider ourselves to be separate, apart, limited, then we will do things to what we consider to be other without too much feeling. ऐसा होता है। So for example, I will not bite my own finger because I see this finger as myself. तो जिसको मैं अपने मैं की परिभाषा में सम्मिलित करता हूँ, उस पर मैं हिंसा करता नहीं हूँ, उसको मैं कभी बुरा भला नहीं कहूँगा। पर कभी देखो हमारे समाज में या कभी-कभी परिवार में भी ऐसा हो जाता है कि हमें कुछ करना पड़ता है। तो for example when you say something to your children, अगर हमारे बच्चों ने कुछ किया कि जो उन्होंने करना नहीं चाहिए, जब तक उन्हें समझ नहीं है तब तक तब तक तो हमें उनसे कुछ कहना पड़ेगा। Is that because we don't love them? No, because we want them to be progressing in the right direction. That's why we would say things to them which they at that time might consider not pleasant. हम बच्चों को कभी डांटेंगे तो उनको थोड़ी अच्छा लगता है वो, लेकिन कभी-कभी डांटना पड़ता है। So you have to do unpleasant tasks at times, but those tasks have to be done with love and not with a sense of, uh, hatred. तो जिस प्रकार से हम हमारे परिवार में या हमें जो लोग अपने लगते हैं उनसे हम बात करते हैं, तो कभी-कभी हमें ऐसा करना पड़ता है, समझाना पड़ता है कि ये ऐसा ठीक नहीं है, ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन वो करते हैं, करना भी पड़ता है, पर उसमें द्वेष ना हो। उस प्रकार से हम अगर रहेंगे तो it will be good, right?
Hmm.
तो गीता में जो जो भगवान कह रहे हैं, जो जो हमसे करने के लिए कह रहे हैं, उसके पीछे का हमने तात्पर्य समझना चाहिए। सो कर्म हमें करना तो पड़ेगा। We will have to do certain things even if they are unpleasant because they happen to be our swadharma. So we should do those things considering that to be our ordained duty, जो हमें प्राप्त हुआ है हमारे जन्म से, उसका हम पालन करें। वो करते करते ही हमारी चित्त शुद्धि होनी है। So we do work selflessly, we do things that are in the larger interest without being selfish, without fulfilling our narrow self interest. उस प्रकार से अगर हम करेंगे कर्म तो उस कर्म से हमारी चित्त शुद्धि होगी और शुद्ध चित्त में ही तत्व जिज्ञासा जागृत होगी। So we will want to figure out ये सब क्या हो रहा है, who am I, what is this world, what is the nature of this world and how this world works, who runs this world. People tell us this world is run by God. तो ये गॉड या ईश्वर कौन है जो इस सृष्टि को चलाता है, कैसे चलता है ये? इन तीनों का अगर हमें सही सही आकलन हो जाता है, बोध हो जाता है, तो उसके बाद मन शांत होना चाहिए। तो यही इस अभ्यास का उद्देश्य है या तात्पर्य है। We should try to learn the nature of these three things and be peaceful. मन शांत हो जाएगा, ऐसा है। तो अभी इस चर्चा को यहाँ आज के लिए रोकते हैं।
जी।
हमने मूर्ति पूजा पर चर्चा की और एकाग्रता उससे कैसी होती है, एकाग्रता हमें क्यों करनी चाहिए, और अल्टीमेटली हमें ये रियलाइज करना है कि जिस तत्व पर हम हमारा चित्त एकाग्र कर रहे हैं, हमारा ध्यान कर रहे हैं, एकाग्र कर रहे हैं, तो वो तत्व और मेरा जो स्वरूप है वो दो भिन्न नहीं है, वो दोनों एक ही हैं। तो इस बोध में, इस अवेयरनेस में हम हमेशा रहें, ऐसे मैं प्रार्थना करूंगा गणेश जी के चरणों में। और आज के लिए इस चर्चा को यहाँ हम समाप्त करते हैं। नमस्ते।